एक दिन मैंने अपने आहाते में एक छोटा सा साप रेंगते देखा वह धीरे धीरे रेंग रहा था मुझको देखते ही वह भागा और वहीं पर पढ़े हुए नारियल के एक खोल में खुश कर छिप गया मैंने पत्थर का एक टुकड़ा उठाया और उससे नारियल के खोल का मुझ बंद कर दिया उससे लेकर मैं नानी के पास दोड़ गया मैंने कहा नानी देखो मैंने साप पकड़ा है नानी चीख उठी साप वह इतना खबर आ गई कि लगी जोर जोर से चीखने पुकारने साप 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 नाना ने सुना दोड़े आए जब उन्हें पता चला कि नारियल के खोल के अंदर साप है तो उन्होंने मेरे हाथ से उसे छींग कर दूर फैक दिया नन्हा साप बाहर निकल आया और रेंगता हुआ पास की जाड़ी में गायब हो गया नाना ने मुझ से कहा खबरदार फिर कभी साप के पास मत जाना साप बहुत खतरनाक होता है उसी दिन शाम को मैं एक बर्र को पकड़ने की गोशिश कर रहा था कि उसने काट खाया बड़ी जोड से दर्द उठा मुझे दर्द से कराते देखकर नानी ने सोचा कि मुझे साप ने काट लिया है मैंने तोड कर नानी को उंगली दिखाई उन्होंने जल्दी से नाना को पकारा सुनो नाना तुरां तोड़े आए और मेरी उंगली को देखा जहां बर्र ने काटा था वहां नीला निशान पड़ गया था वह चट मुझे गोद में उठाकर बाहर भागे बाग और धान के खेतों को पार करके भागते भागते वह अपने घर से दूर एक छोटी सी छोपड़ी के सामने चाकर रुके वहां पहुचते ही उन्होंने आवाज लगाई एक बूढ़ा आदमी बाहर निकला वह साप के काटने का मंत्र चानता था नाना ने उससे कहा इस बच्चे को साप ने काट लिया है इसकी जाड़ पूख कर दो बूढ़ा मुझे छोपड़ी में ले गया उसने मेरी उंगली देखी और बोला चुप शाब बैठो हिलना डुलना मत फिर पीतल के बरतन में पानी लाया और मेरी सामने बैठकर मंत्र पढ़ने लगा मैं चाहता तो बहुत था कि उस बोड़े को बता दूं कि मुझे साप ने नहीं बर्र ने काटा है पर मेरी नाना मुझे कसकर पक्रे रहे और मुझे बोलने ही नहीं दिया जैसे ही मैं कुछ कहने को मुझे खोलता वह डांट कर कहते डर के मारे मैं चुप हो जाता हमारे पीछे पीछे हमारी नानी भी कई लोगों के साथ वहां आप उची सब लोग उदास खड़े देखते रहें तब तक मेरी उंगली का तर्थ चा चुका था फिर भी मुझे वहां जबरदस्ती बैठकर चाड़ फूक करवानी पड़ रही थी कुछ मीनट बात बुढ़ा आदमी उठा उसने उसी बरतन के पानी से मेरी उंगली थोई और मुझे पिलाया भी उसने मुझे बोलने से मना कर दिया ताकि दवा का पूरा आसर हो फिर वह नाना से बोला जै हो भगवान की अब बच्चा खत्रे से बाहर है अच्छा हुआ आप समय रहते मेरे पास ले आए बड़े जहरीले साप ने काटा था हुआ यहे दिश्यां सब लोगों ने बुरे को उसके अद्धुत इलाज के लिए बहुत बहुत धन्यवाध दिया घर लौटने के बाद नाना ने उसके लिए लीए बहुत सी चीजें भेट में भेजी और ताकि प्रम्हें कर दोद्यूच अध़ कर दो कर दो